नमस्कार सरकारी पोलेटिकनिक भूच के मिकेनिकल डिपार्टमेंट में हम कॉम्पीटर एडेड मिकेनिकल गाफ्टिंग सीख रहा हैं और उसके अंदर हम अलग-अलग प्रकार के जो स्केचिस पीडियेप में होते हैं वह ऑटो famoso डिपार्ट में केश से जुपी जते हैं वह देखते हैं आज हम ये नया ड्रोैंग देखेंगे आज ये ड्रोैंग बनाने का प्रयास हुम करते है ईह ड्रोैंग मेकेनिकल एंजिनरिंग से संबंधित है के स्प्रोकेट इनमाऋ आप फुरा इतका स्टडी कीजिए स्टडी करने के पाद आपको पता देलेगा कि यह द्रोइंग मुझे केस से बनना वैसे मैंने पिछली बार भी आपको बताया था कि यह जब भी द्रोइंग है आप यहां रखते हैं और बाद में आटोकेट में इसे चले जाते हैं तो हर बार आपको इसे घूमना पड़ता है अलग अलग तो अच्छा लगता नहीं है हम इसे घूमना हमरा थोड़ा इस्टप भी होता है काम तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इसका जो पीडिएप इसको कॉपी करके अपने आटोकेट में लेते हैं तो मैं यह उसकी कॉपी करक अब आटोकेट में लेता हूँ तो जो पीडिएप के ड्रोइंग था वो मैंने कॉपी अगर के अभी आटोकेट में ले लिया है तो अभी मुझे बारी-बारी से वहां जाना नहीं पड़ेगा अब हम क्या करेंगे यहां जो हमारा ड्रोइंग है उसमें एक के बाद एक काया मीटर दिया गया है कट सबसे पर यहां सर्कल बनाएंगे सर्कल कलिक करते हैं और दस कित्री देते हैं सिंपल यह बन गया, अभी क्या करना है, दस के बाद, उसके वहाँ एक 1.6 आर का ऐसा सर्कल बना हुआ है, जिसका केंदरा इसके उपर है, तो यहां हम वो भी प्रयास करते हैं, एक सर्कल बनाते हैं, और यहां उसके क्वाडरन के उपर 1.6 का सर्कल बना देते हैं, यह भी बना दिया हमें, अभी हमें ट्रीम करना है, तो सर्कल को पेले हम ट्रीम कर लेते हैं, यहां अभी एसे कितने सर्कल हैं, तो उसके में एरे बनानी होगी, एरे कमांड से हम उसकी मल्टीपल कॉपी एक सेंटर के आसपस बना सकते हैं, तो यहां जो बनाया हुआ है, उसको यहां एरे लेते हैं, और इसमें लगेंगे पोलर एरे, और बोलेंगे यह जो चीज हैं, उसकी पोलर एरे बनाओ, शिल्यक्ट ऑपजेब्व मेंने दिया, और बाद में एंटर हुआ है, तो अभी पूछ रहा है, बेस पॉइंट कौन सा है, तो सेंटर पॉइंट यहां में देत रहा हूँ, और अपने आप यह च्छे आ गए, और मुझे छे नहीं रखने हैं, कितने चाहिए, आप पे बारा आगे हैं, और मैं इसको, अभी मुझे बाकी का सब जो है, ट्रीम कर देना है, तो मेरा यह पॉर्शन त्यार हो जागा, तो ट्रीम के लिए आपको मालूँ में है, ट्रीम दवाया, बाद में सिल्यक्ट ओल, और जहां जहां भी यह हैं, इसके हमें काट देंगा, तो यह हमारा यह से वेगदाम आसानी से त्यार होगा, इसके बाद मुझे क्या करना होगा, यह भी सोचना हो, यह में ट्रीम करके आपका आउट को बिस बना लिए, इसके बाद अगर आप देखेंगे, तो यहां पांच होल बने हुए हैं, छोटे छोटे, और उसको कौन से लोकेशन पर रखा है, वो सबसे पहले देखना है, तो यहां हम देखेंगे, कि यह होल की साइज है, दो एमेम डामीटर, एक एमेम रेडियस का है, और पांच है, उसके बीक में 120 का एंगल भी दिया हुआ है, कि एक साइट से 120, दूसरे साइट से 120, तो इसके जो सेंटर है, यहां हमें कोई रेफरेंश बनाके कुछ काम करना चाहिए, तो तीन से पहल niez लाइन बनाता हूँ यहां को, यह बना दिया है, तो हमें काम आ सकता है, अभी वर्रिक्ल लैं भी बना सकते हैं, इसको हम यह बना देते हैं, यह सेंटर लाइन है हमारी 120 का इंडल दिया इसका मतलब मुझे इसके सेंटर में से एक तरफ साथ इसा एक लाइन ड्रो करनी चाहिए यह लाइन में इसके मीड में से एक दर एक यह दसका त्रीजी है तो मैं फंदो 12 करके एक दर एक माइनस 30 इससे बनाता हूं तो यह 30 है और इसको में मीरर भी कर देता हूं समझ में आई इसलिए बरना वह जरूरी नहीं अगर आप यह आपकी दो लाइन बन गई कि जिसके बीच में आपको सर्कल बनाना है अभी इसके लिए आपको क्या करना होगा यह सर्कल का लोकेशन आपको ढूंड़ना है कोई बता सकता है मुझे तो आप देखेंगे 120 के अंदर है और यह इसका लोकेशन कहां से देखना है तो यह जो सर्कल है यह घूमते घूमते मीकिनिजम होता है इसके उपर घूमता है तो यहां दिया है 6 का रेडियस है तो 6 के रेडियस को बना रही है तो यह सब में जो सेंट्र लाइन बना नहीं चाहिए तो में यह सब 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 सेंट्र लाइन में डाल देता हूं और यह बाखी क्याश्चो कुछ चीज है इसको में तीन नमबर पे डाल देता है अब दो नमबर पे डाल देता है और यह एल्टी स्केल यह आपका 0.2 बढ़ देता है तो आपको सेंटर लाइन भी दीचे अभी जो मुझे करना है आर सिक्स लिखा इसकी साफसी सर्कल बनाना है सर्कल यहां से छे का और यह भी सेंटर अभी यहां जो इंटर्सेक्शन बना है यहां मुझे यह जो डायमेटर दिया है टू का वो बनाना है तो इस सर्कल और इसके इंटर्सेक्शन पे इंटर्सेक्शन पे यह बनाना है अभी यह जो बन चुका है इसको भी मैं ग्रीन बना देता हूँ यहां मैं समझने में आसा करेंगे यह मेरा सवाल है जब यह आपको Limited Angle में इसकी एरे करनी है तो आपको क्या करना है इसको Select कीजिए Select करने के बद आप एरे रनी है Polar Array यह Polar Array के बाद आपको बुछता है कि Center Point कौन सा है तो आप उसका Center Point दे दीजिए यहां तो इसके बाद यह अपना पूरा है यह फील में आपको 120 लिख देना है और यहां इसे सबसे आपके फांचों सरकल बन गए अभी आपको मनाना है उपर 60 वाला 60 वह कैसे बनाएंगे यह थोड़ा सोचते हैं वहां भी आप देखेंगे को दो नों के बीच का डिस्टंस कितना है तो वहां भी डायमेंशन यहां आर 7 लिखा है और दुसरा लिखा है आर 1 और यहां लिखा है आर 6 बलाग एक के सरकल आपको बनाना है तो यहां भी अपको रेफरेंस लाइन बनानी पड़ेंगे वहां 60 डिगरी दिया इसलिए आपको फॉझी साबसे एक लाइन द्रोग करनी है यहां न धिस्ता में जाना है तो एटधर एक 12 लेस्टेन 60 यह लाइंग बन गई यह लाइंग दी मैं सेंट्रल लाइन ही है तो यह मैं सेंट्रल लाइन बना जिता हूँ यह वन में जा को अभी यह जो बना है यहाँ के यह इंटर सेक्षन दुनों होता है वहां मुझे एक त्रीज्या का सर्कल बनाना है तो मैं अभी वो भी बना दिता हूं कि रुच्छ यहां में इसका intersection point दूँगा और एक खित्रीज़ बना दूगा यह बन गया अभी यही circle मुझे opposite इसको मैं mirror कर देता हूँ mirror यहां से होता है mirror किया इसको select किया और बाद में यह central line के उपर मैंने इसको mirror कर दिया अभी यह दोनों green बनने चाहिए तो मैं इसको फिर से इसका layer change कर देता हूँ अभी मिज़ें दो circle और बनाने है वो कुण से है तो यह जो 7 का है वो और एक 5 का दो circle बनेंगे circle करके यहां एक 7 का दूसरा circle यहां 5 का यह 2 circle बन दे अभी आपको क्या करना है trim करना है यहां जितनी जग़ चाहिए उतना रखना है बागी का सब delete कर देना तो यह दोनों में green में ले अलगा न हो पेले समझने में आसा नहीं रहा है और है trim करने के बाद मुझन किया करना है यह और यह चैर्जीजार में ऎक्रुलत करता हूं और एंटर दुश को इसको काट देता हूं इसको में और इसको अवी काट डेता हूंrif तो अभी यह आपका यह person भी हो गया अभी आपका क्या बागी है तो वहाँ आप देखेंगे यह तीन छोटे-छोटे slot है यह देखें आप यह जो diameter 6 पे रखा है और 4 पे रखा है और उसके के बीच में छोटा-छोटा जगा है तो वह डाइमेंशन अभी इस ध्यान से देखना है हमें पहले सबसे पहले चार डायमीटर का और 6 डायमीटर के दो सरकल बनाने है और बाद में इसे काटना है कि ताक बीच में slit बन जा है वो slit कैसी बनती है तो वह भी दिया है यहां जो है सीधी लाइन पर आ रहा है और यहां से उसको 110 की डायमेंड डिगरी पर जाना है बाद में उसको slit कर देना है तो सबसे पहले हम यहां एक सरकल बनाएंगे स्टार्ट सरकल सरकल बनेगे यहां दो तीन यह बन गया इसके बाद इसको ग्रीन एक लाइन बनाता हूँ यहां से सीजी नीचे तर यह बन गई और दूसरी लाइन बनानी है मुझे वो यहां से 110 पर जा रही है तो लाइन यहां से 110 पर कैसे जाएगी अभी मुझे जाना है तो तो हमें मालूम है कि 90 20 मलब 20 डिकरी इदर से है तो 180 मेसे जाएगी एक सो साथ पर आएगी तो हमें एट दरेट 12 लेस देन वन सिस्टी करता हूँ तो यह लाइन यहां गई तो एक्जेटली यह जो एंगल बन रहा है वो 110 का होना चाहिए कही से पता दलेगा यह एंगल 110 का है तो उसके लिए मुझे यहां जाके इंग्यूदर मेजरमेंट ले है यह दोनों को भी में अभी ग्रीन में डाल देता हूँ आपका का अभी उगे CM करना है कं इसको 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 करना है उतने इसले शीमीर करूँंट बेलों पैसे में और भी yay करता था इसके बाद यहां किसको काटना है इसको काटना है जान से रीकर contain यहां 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 तो यह आकार हमारा बन गया है अभी यहसे तीन आकार बनने को अभी इसको ऐसे üzer में वह में बनाइंगे तो स्लेक्ट कैसे करेंगे यह जो है इसके बाद पूचता है select object एक दो तीन और चार चारों को select करके enter दबाना है base point पूचता है तो यहां जाना है और यहां हमें 360 है वो रखना है लेकिन यहां तीन रखना है करने के बाद यहां में close करें कर देता हूं तो आप देख सकते हैं कि जो ड्रोइंग बनाना था वह स्केल के हिसाब से साब कुछ ready अभी कुछ बाकी है तो कुछ बाकी नहीं है अगर कुछ भी बाकी नहीं है तो आप इसको मीटा भी सकते हो या देखके इसका देखाने के ज़रूरत नहीं है फिर भी थोड़ा demonstration करके देता हूं कि ताकि आपको ध्यान में आए इसके और इसके बीच में देना है अब देखिए बहुत ही बड़े बड़े अकसर आ रहे हैं मुझे इतने बड़े अकसर नहीं चाहिए तो इसका मतलब मुझे बदलना लंटर दिया यहान यह इसके बंदे में 0.4 कर देता हूं और फिर मैं यहां फिर से dimension देता हूं कि मेरे अकसर है भू छोटे-छोटे बन जाए और है है कि ये 120 ङो-इसके बाद यह 110 वाला देमेंस ने रिया है ये फिरसे हम अंगल वाला ही देता हैं इंगल इसमें कहां लेना है उन्य spaghetti बेंब सक्षी हरा है वे उन्या और दूसरा यह लेना है है अदब यह हमारी एक मेथड है नाइंसन देने तो हम इसको यहां से और इसको अलग पड़ जाए इसलिए यहां से नमबर में डाल जाते हैं अभी जो भी दूसरे तो कोई डाइमेंशन है वह बहुत इसे ही लिख सकते हैं यहां 60 डिग्री दिया है देख डिख तो वह हमें देना है तो इससे दे सकते हैं यहां डाइमेंश में इंगल इंडर के बाद इसका सेंटर लेना है सेंटर रॉप यह और दूसरा सेंटर रॉप यह और यहां अब ले लिजिए तो यहां 60 आ गया यह यह भी हमें यहां 6 में रखना चाहिए रख देता हूं और अब डाइमेंश नहीं दे रहा है तो यहां setting ही हम छे नंबर का कर देता है current layer ताकि सबी चीज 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 नंबर में ही बने तो degree वाले अभी क्यों से बाकी है तो अभी सब regular ले बाकी है तो अभी एक रेडियूट लिएते है इसके लिए यहां जाना है यहां जाके हम regular जाएंगी 10 जा Communist से लिखते जाते हैं सबसे पहले cancersLE लिखी है तो दस पी लिखी है और धस कि इसके बाद है इच्छे वाली कि zone इसके बाद है 7 वाले इसके बाद यहां 1 है आर 1 तो यह भी यहां 1.6 दिया है एसके सिर्ड़र यह और 4 यह चाल है यह धायमेटर लिखा हुआ है ये तीनों में धायमेटर लिखा तो हम डायमेटर में जनाप कोड़ेगा जो लिखाई करना है तो यहां डायमेटर पर लैंग जा और यह वाले यहां जो इसको भी आप एडिट करना चाहें कर सकते हैं यह आसान है यहां जो लिखा है इस तरह से एक जो उब्जेक्ट कर रहा है अभी इसको अपना जोटो कर जाओ यहां जाना है इंसर्ट करना है इसको ब्राउस करने के बास आपको अपना टाइटल ब्लोक जूड़ना है तो आपको बताया गया है मैंने बेले भी बताया है आमारा जो GP गुज का टाइटल ब्लोग है ये पोर वाला ये लेना है ओके कर देना है और यहां भी ओके करके यहां मैं रख देता हूँ अब देखेंगे यह बहुत ही बड़ा टाइटल ब्लोग आ गया है अभी में करना क्या है यह टाइटल ब्लॉक को स्केलिंग करना हो यह टाइटल ब्लॉक को अभी में स्केल करूंगा और यह बेस पॉइंट पे में समझो 0.25 यहां लाता है तो अभी और जेम बन हो गया तो यह अभी में यहां से इसको मूग कर लेता हूं यह इसमें रख देता हूं तो अपना यह ब्लॉइंग भी अभी अभी आपको यह स्केल जो है वो लिखना है तो अब लिख सकते हैं यह वन जेम पॉइंट 20 फार फार है इसलिए पॉर जेम बन लिख देते हैं और यह अपना हो गया तो इससाब का जो भी प्रेक्टिस ड्रोइंग है जितन नंबर का है वो सब अपने हमारा प्रेक्टिस ड्रोइंग है यहां में सेव कर लेता हूं तो यह प्रेक्टिस 789 यह नाइन है उ तब डूर को मिलेंगे तब ड्रो करेंगे आज बहुत लेट हो चुका है तो नेक्स टाम आप मिलेंगे अब दिखने के लिए तन्यावाग